नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे official YouTube channel GS By Niraj Sir में। Lt grade new job vacancy के बारे में आज हम इस वीडियो में जानेंगे। बहुत सारे लोग क्वेश्चंस कर रहे थे, सर Lt grade की जॉब कब आएगी, कैसा होगा, विज्ञापन कैसा रहेगा, साथ ही साथ इसमें सीटों की संख्या क्या रहने वाली है, योग्यता क्या पूछा जाएगा, सिलेबस क्या रहने वाला है, कट ऑफ क्या आता है, क्या टेट सीटेट पास होना ज़रूरी है, साथ ही साथ सीटों की संख्या कितनी रहेगी। इन सारे क्वेश्चनों पे विराम लग जाने वाला है, क्योंकि इन सारे क्वेश्चनों के बारे में आज हम इस वीडियो में जानेंगे। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर लें, जिससे कि नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिले और आप चैनल का भरपूर लाभ ले सकें। वीडियो पसंद आने पर फ्रेंड्स के बीच जोर शेयर करें, जिससे अधिक से अधिक लोग लाभान्वित हो सकें। आइए स्टार्ट करते हैं। अगर सीटों की संख्या की बात करते हैं तो बेटा वैकेंसी यहाँ पचहत्तर सौ प्लस पे रहने वाली है। पचहत्तर सौ प्लस पे नोटिफिकेशन जारी होने वाला है। नोटिफिकेशन बहुत जल्द आपके बीच आने वाला है, क्योंकि आपको पता है Lt grade की जॉब यूपीपीएससी यानी उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग कंप्लीट करवाता है। तो उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग का जो कार्यभार है वो उप मुख्यमंत्री दिनेश शर्मा जी के अंडर में आता है, और इसलिए उस पर जब मुख्यमंत्री की मोहर लगेगी तभी फाइनली अधियाचन मांगा जाएगा और अधियाचन मांगने के बाद ही काम हो पाएगा। नेक्स्ट, टेट सीटेट की अगर बात करते हैं तो बेटा टेट और सीटेट इसमें अभी तक तो लागू नहीं है। अगर आगे कोई सूचना होती है तो चैनल के माध्यम से आपको सबसे पहले और सबसे तेज़ बता दिया जाएगा। अभी तक टेट और सीटेट अगर मांगा जाएगा तो जूनियर लेवल का मांगा जाएगा, प्राइमरी लेवल का नहीं। इसलिए <clears throat> TET और सीटेट की वैकेंसी सॉरी नोटिफिकेशन आ गया है, फॉर्म अप्लाई कर दीजिए और टेट और सीटेट आप लोग अवश्य ही क्वालिफाई कर लीजिए जूनियर लेवल का, क्योंकि Lt grade हो या फिर जीआईसी प्रवक्ता हो या फिर अदर कोई वैकेंसी, उसमें भी टेट सीटेट अगर मांगा जाएगा तो जूनियर लेवल का ही मांगा जाएगा, इसलिए उसे आप क्वालिफाई होना अति आवश्यक है। हालांकि अभी Lt grade वाली जॉब में नहीं मांगा जा रहा है टेट और सीटेट। नेक्स्ट, योग्यता की अगर बात करते हैं तो योग्यता बेटा इसमें बीएड कंपलसरी है, बीएड पास होना ज़रूरी है, तो बीएड कंपलसरी है, कोई भी परसेंटेज से आप पास हो कोई ज़रूरी नहीं है। बीएड के साथ साथ आपका स्नातक यानी अंडर ग्रेजुएट होना ज़रूरी है, तो अंडर ग्रेजुएट आप जिस सब्जेक्ट से होंगे फाइनली उसी सब्जेक्ट से फॉर्म अप्लाई कर पाएंगे और उसी सब्जेक्ट से आप एक सीट कवर कर पाएंगे। अगर आपका सब्जेक्ट मजबूत है, साथ ही साथ जीएस कंप्लीट है, तभी आप इसमें पार्टिसिपेट कर पाएंगे और अच्छा स्कोर लाने के बाद ही ज्वाइनिंग ले पाएंगे। अगर बात करते हैं सिलेबस की, तो बेटा सिलेबस इसका <clears throat> एक अच्छा सिलेबस माना जाता है, क्योंकि नौकरी अच्छी है, टीजीटी और पीजीटी से बेटर नौकरी है ये, तो इसलिए इसका सिलेबस भी मेंटेन रखा गया है। सिलेबस की अगर बात करते हैं अभी लेटेस्ट में जीआईसी प्रवक्ता, इसी का अपर ग्रेड है जीआईसी प्रवक्ता। तो जीआईसी प्रवक्ता का पेपर हुआ, आप लोग जानते हैं, वहाँ भी 120 प्रश्न पूछा गया था सब्जेक्ट से, और सब्जेक्ट से यहाँ भी 120 प्रश्न पूछे जाते हैं। जीआईसी प्रवक्ता में 120 प्रश्न पूछा गया सब्जेक्ट से, साथ ही साथ 40 प्रश्न वहाँ पूछे गए थे जीएस से, जबकि यहाँ पे 30 प्रश्नों का प्रावधान है जीएस से। हालांकि अभी कई जगह बात चल रही है कि सिलेबस इसका चेंज हो सकता है। हालांकि सिलेबस अगर चेंज होता है चैनल के माध्यम से आपको सबसे पहले और सबसे तेज़ जानकारी दी जाएगी, लेकिन अगर सिलेबस बदलेगा तो कैसा होगा, तो बेटा यहाँ पे 80 क्वेश्चनों का प्रावधान किया जाने वाला है कि 80 क्वेश्चन सब्जेक्ट से पूछ लिए जाएं, साथ ही साथ इसमें किया जाए सत्तर क्वेश्चंस का जीएस, सत्तर वाला जीएस कर दिया जाए, अस्सी वाला ये कर दिया जाए। और अगर सौ पे हम लोग बात करें तो अस्सी बीस का भी रेशियो हो सकता है, अस्सी उससे पूछ लिया जाए, बीस क्वेश्चंस पूछ लिया जाए जीएस से, इस टाइप से सौ क्वेश्चंस ही कर दिए जाएं। इस पर भी बात चल रही है। हालांकि अभी तो एक सौ बीस प्रश्न आपसे सब्जेक्टिव पूछा जाएगा, साथ ही साथ तीस क्वेश्चंस जीएस पूछा जाएगा। एक सौ पचास क्वेश्चनों पे आपका फाइनली मेरिट बनेगा, एक सौ पचास क्वेश्चनों पे, और एक सौ पचास पे ही मेरिट बनने के बाद कंबाइंड मेरिट बनेगा और उसी में आपका फाइनल निकाला जाएगा कितना परसेंट आप लेके आए। साथ ही साथ सिलेबस की अगर बात करते हैं, एक सौ बीस और तीस करने में आपको one by third minus marking से भी गुजरना है, यानी दंड स्वरूप अगर आप गलत क्वेश्चंस करते हैं तो उसमें माइनस मार्किंग का प्रावधान नहीं है, जबकि टीजीटी और पीजीटी की भर्ती में माइनस मार्किंग का प्रावधान नहीं था। तो इसलिए यहाँ थोड़ा सोच विचार के क्वेश्चंस करना पड़ेगा, one by third minus marking है, इसलिए यहाँ ज़रूरी है कि आप जो क्वेश्चंस जानते हैं वही हंड्रेड परसेंट करें। अगर बात करते हैं कट ऑफ की, <clears throat> तो बेटा कट ऑफ यहाँ आप लोग जानते होंगे, अगर नहीं जानते हैं तो जान लें, जनरल ईडब्ल्यूएस के लिए पैंतालीस परसेंट कट ऑफ रहता ही रहता है, जबकि ओबीसी एससी एसटी के लिए चालीस परसेंट कट ऑफ का प्रावधान है। अगर इससे कम किसी के आते हैं तो वैकेंसी खाली चली जाएगी, सीट खाली चली जाएगी, लेकिन ये नहीं है कि किसी बंदे को रख लिया जाए, कम मेरिट पे रख लिया जाए। तो इसलिए इससे ज़्यादा नंबर हर एक को लाने होंगे, पैंतालीस परसेंट से अब जनरल ईडब्ल्यूएस के लिए, साथ ही साथ O W E W S, S C S T इन लोगों के लिए, ओबीसी के लिए चालीस परसेंट का न्यूनतम प्रावधान है कट ऑफ के लिए। नेक्स्ट, विज्ञापन तिथि की अगर बात करते हैं <clears throat> तो बेटा अभी निर्देशालय में अटका हुआ है मामला, क्योंकि ये उच्च शिक्षा विभाग का ही मामला है और दिनेश शर्मा जी इसमें संज्ञान लेंगे। मुख्यमंत्री अगर संज्ञान लेता है तो आप समझ सकते हैं कैसा विज्ञापन आएगा। तो इसमें अभी अधियाचन नहीं मांगा गया है, हालांकि दिवाली के आसपास फाइनली विज्ञापन आने की संभावना है दिवाली, क्योंकि आप सब भी जानते हैं कि आचार संहिता कब लग सकती है। तो आचार संहिता फाइनली दिसंबर से जनवरी के मध्य लग सकती है और जैसे ही निर्वाचन आयोग आचार संहिता लगा देगा, आदर्श आचार संहिता के उल्लंघन में यह कार्य नहीं हो सकता, इसलिए उससे पहले इन्हें नोटिफिकेशन देना होगा। अपनी तैयारी को अभी से मजबूत करें, अपने सब्जेक्ट को मजबूत करें, क्योंकि सब्जेक्ट से एक सौ बीस प्रश्न पूछे जाएंगे, जबकि जी एस जी के से तीस प्रश्न पूछे जाएंगे। तो एक सौ बीस को आप कंप्लीट करते चलें, जी एस जी के हमारे बल पे छोड़ दें, चैनल आपको हंड्रेड परसेंट तैयारी करा देगा। जो तीस प्रश्न यहाँ जी के जी एस से पूछे जाएंगे उसकी तैयारी आपको फ्री ऑफ कॉस्ट चैनल करा देगा, उसमें कोई डाउट नहीं है। अगर अब भी कोई क्वेरी है कमेंट के माध्यम से निश्चित रूप से लिखें, लेकिन पहले वीडियो ढंग से देख लें, अगर कुछ ना समझ में आए तभी आप छापें। कमेंट अक्सर देखता हूं मैं, छाप देते हैं लोग, वीडियो ढंग से नहीं देखते हैं और उसी में उसका सोल्यूशन लिखा रहता है। उम्मीद करता हूं समझ में आ गया होगा। अगर समझ में आ गया है तो फ्रेंड्स के बीच जरूर शेयर कर दें, साथ ही साथ वीडियो को लाइक कर दें। उम्मीद करता हूं समझ में सब कुछ आ गया होगा। अब मिलते हैं नेक्स्ट मिनट में, तब तक के लिए जय हिंद।